नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की इक्कीस जून दो हज़ार इक्कीस और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एक्सप्लेन पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, क्योंकि वैसे तो एडिटोरियल और आइडिया पेज हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। खैर देख लेते हैं फ्रंट पेज पे इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो हम देखने वाले हैं। सिर्फ एक न्यूज़ देखने वाले हैं, that is कि ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन ने ऑब्जेक्ट किया था सेंट्रल गवर्नमेंट को कि भाई आप बाबा रामदेव को स्कूल बोर्ड का जो सैंक्शन दे रहे हो, जो अप्रूवल दे रहे हो, जिसमें वो स्कूल बोर्ड ओपन कर रहे हैं, जैसे सी बी एस ई ऐसे होते हैं ना, इस तरीके से भारतीय शिक्षा बोर्ड के नाम से, फिर भी अप्रूवल दे दिया गया। तो पूरी टाइमलाइन बताई जा रही है, एक तो वो देखेंगे, दूसरी तरफ सरकार ने किस तरीके से इस सिचुएशन में अपनी तरफ से अप्रूवल दिया है वो जानेंगे। ठीक है, तो ये दो पॉइंट्स हैं, दोनों को डिटेल में जानेंगे। इसके अलावा और कोई भी इतना काम का है नहीं। आगे चलते हैं, फिर थोड़ी सी न्यूज़, इस न्यूज़ की समरी लेंगे कि सुप्रीम कोर्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये कहा कि अगर जिन भी स्टेट, जिन भी लोगों की डेथ हुई है कोविड नाइन्टीन के चलते, उनको अगर चार लाख रुपए अगर दिए जाते हैं तो ऐसे में बोले स्टेट्स के पास में पैसे की कमी पड़ जाएगी, वो ज़रूरतों को पूरा नहीं कर पाएंगे। जानेंगे इस आर्टिकल को। इसके अलावा आगे देखते हैं, एक्सप्लेन पेज पे दो आर्टिकल है, दोनों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक तो ये N D P S act से रिलेटेड है, ठीक है, क्या त्रिपुरा हाई कोर्ट ने अभी इंटरप्रीट किया है, क्या कमियां रह गई हैं दो हज़ार चौदह में अमेंडमेंट करने के बावजूद। दूसरा हम जानेंगे मोनोक्लिन Monoclonal Antibodies और कोविड नाइन्टीन को ट्रीट करने का तरीका, अच्छा आर्टिकल है, ये भी जानेंगे। इसके अलावा वर्ल्ड पेज से सिर्फ एक न्यूज़ है, वो ये कि ईरान और ईरान के साथ में जो न्यूक्लियर डील हुई थी दो हज़ार पंद्रह में, जिसको डोनाल्ड ट्रंप ने स्क्रैप कर दिया था, अपनी तरफ से खुद को विड्रॉ कर लिया था, फिर से उस उस पर बातचीत हुई है। तो बोल रहे हैं कि बहुत प्रोग्रेस आगे, बहुत हद तक हम आगे बढ़ गए हैं और ये बातचीत हो रही है। देखो ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना में, ठीक है, सेंट्रल यूरोपियन कंट्री है ऑस्ट्रिया, वहाँ की कैपिटल में बातचीत हो रही है। जाने क्या है मुद्दा। इसके अलावा इकोनॉमी पेज पे सिर्फ एक न्यूज़ देखेंगे, वो ये कि यू एन रैपोर्टर्स ने इंडिया को, ये इंडिया के जो रिप्रेजेंटेटिव है यूनाइटेड नेशन में उनको, या फिर इंडिया को सीधा ये कहा है कि नए नए I T rules जो हैं वो इंटरनेशनल जितने भी राइट्स हैं या फिर इंटरनेशनली जो भी कन्वेंशंस हैं उनके अकॉर्डिंग नहीं है। तो उसमें इंडिया ने जवाब दिया है कि सब कुछ हमने सोच समझ करके किया है। ठीक है, जानेंगे इस आर्टिकल को। बाकी बचे हुए न्यूज़पेपर में कुछ इंपॉर्टेंट होगा तो समरी ले लेंगे। ठीक है, देखते हैं आप डिटेल में। फर्स्ट न्यूज़ है कि ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन ने ऑब्जेक्ट किया सेंट्रल गवर्नमेंट को, उसके बावजूद सेंट्रल गवर्नमेंट ने रामदेव बाबा को भारतीय शिक्षा बोर्ड का एक अलोकेशन कर दिया। मतलब अब वो खुद से अपने हिसाब से बोर्ड चलाना शुरू कर देंगे। देखो इसमें पूरी टाइमलाइन बताई जा रही है कि यह अप्रूवल दिया गया था दो हज़ार उन्नीस में, कब? जब लोकसभा इलेक्शन होने वाले थे उसके जस्ट पहले। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट देखो आ जाता है एक्शन में, जिसको आचार संहिता भी बोला जाता है हिंदी में। तो इसके आने से जस्ट पहले तक आप देखोगे कि सरकार ने जल्दी से जल्दी भारतीय शिक्षा बोर्ड का अप्रूवल या सैंक्शन कर दिया गया था, किसको, पतंजलि को, ठीक है, कि आप अपने हिसाब से इस बोर्ड को कंटिन्यू कर सकते हो, जो कि एक नेशनल बोर्ड होगा, जैसे सी बी एस ई होता है ना, इस तरीके से। तो रामदेव बाबा की पतंजलि की योगपीठ ट्रस्ट के अंडर ये स्थापित किया गया। तो इसमें पूरा प्रोसेस बताया गया है कि M S R V V P, इसकी फुल फॉर्म अगर आप देखो यहाँ आपके सामने स्क्रीन पर है, महर्षि संदीपनी राष्ट्रीय वेद विद्या प्रतिष्ठान, ठीक है, उज्जैन में है ये। तो इस ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन को पहले अलाउ किया गया था, ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर में एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है। इनको ये कहा था कि आप वेद विद्या को एनकरेज करने के लिए एक प्लान तैयार करो जिसके तहत हम जो एक तरीके से भारतीय शिक्षा बोर्ड है उसके लिए हम काम कर सकें। तो ऐसे में फिर बाद में यहाँ पर इसके जो चेयरमैन थे ना इस पर्टिकुलर बोर्ड के, M S R V V P, इनकी लीडरशिप में एक काउंसिल स्टैब्लिश की जाती है और उस काउंसिल में कुछ और भी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ को वहाँ पे मेंबर बनाया जाता है और उनको ये कहा जाता है कि आप गाइडलाइंस तैयार करो और कुछ कंडीशंस, मतलब आप एक तरीके से एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट तैयार करो जिससे कि हम बिडिंग करवा सकें, ऑक्शन करवा सकें और जो भी अच्छा ऑप्शन आएगा फिर उसको हम हैंड ओवर कर देंगे कि हाँ जी आप हमारे यहाँ पर जो भारतीय शिक्षा बोर्ड है इसको कंटिन्यू कराओगे। फिर देखो तीन कंपनियाँ आती हैं मेन, तो तीन जने इंटरेस्ट लेकर के आते हैं कि हाँ जी हम चाहते हैं कि हम एजुकेशन प्रोवाइड करें। तो उनमें सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट था वो ये कि एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए फंड्स की अवेलेबिलिटी आपके पास में कितनी है। तो ऐसे में पतंजलि ग्रुप देखो ऑलरेडी कितना ज़्यादा फैल चुका है, तो इन्होंने तो प्रपोजल दिया कि हम इक्कीस करोड़ रुपए खर्च कर देंगे एजुकेशन के लिए जो भी रिक्वायरमेंट है शुरुआत में। और बाकी जो दो बिडर्स थे उनके नाम भी दिए हुए हैं इसमें, तो उन्होंने बोला कि हमारे पास, एक ने बोला हमारे पास दो करोड़ और एक ने बोला हमारे पास एक करोड़ है। तो आप देखो यहाँ पर अपर हैंड हुआ कि नहीं, सीधा सीधा पतंजलि का ये चीज़ हो गई। दूसरी, जब अप्रूवल की बात आई तो M S R V V P के जो चेयरमैन थे, चीफ थे, ठीक है, यहाँ पर उनका नाम भी मैं बता देता हूँ आपको, ये देखिए ये नाम जद्दीपाल नाम है उनका, ठीक है। तो उन्होंने अपनी तरफ से कहा कि हमें ओपन बिडिंग करानी चाहिए, अच्छे से बातचीत करनी चाहिए। फिर जब चुनाव भी धीरे धीरे आने वाले थे, अब यहाँ पे टाइम लाइन भी दी हुई है, देखो नौ मार्च, नौ मार्च तक भी मतलब जद्दीपाल ने अपनी तरफ से कोई अप्रूवल नहीं दिया था। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, अपने तरीके से एक लूप होल निकाल दिया कि इनके अंडर में जो एक इंडिविजुअल काम कर रहे थे जिनका नाम है, यहाँ पे आप देख सकते हो रविंद्र अंबादास मुले, तो इनको अपॉइंट कर दिया जाता है चेयरमैन के तौर पे, इन वाइस चेयरमैन को प्रमोट करके, और फिर बाद में फाइनल लेटर इशू कर दिया जाता है पतंजलि को कि हाँ आप अपने हिसाब से अपना काम कर सकते हो। और आप देखोगे ये सारा काम हुआ नौ मार्च को साढ़े सात बजे से लेकर के साढ़े आठ बजे के बीच में रात को, और फिर बाद में दस मार्च से एक मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आ ही गया था जनरल इलेक्शन के लिए।
तो ऐसे में जो ये इंस्टीट्यूशन है, इस इंस्टीट्यूशन ने देखो लगातार अपनी तरफ से ऑब्जेक्शन रजिस्टर कराए, जिसको हम बोल रहे हैं M S R V V P, जो कि एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर। तो वेद शिक्षा को प्रमोट करने के लिए इन्होंने अपनी तरफ से कंसेंट देने से भी मना कर दिया कि अभी भाई जल्दबाजी मत करो, और रिव्यू करने की ज़रूरत है हमें, इन प्रपोजल्स में और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं जिनमें हमें ध्यान देने चाहिए। पर वही बात है कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट अगर अप्लाई हो जाता तो और उसके बाद में अगर ये सरकार गिर जाती, एन डी ए की सरकार नहीं रहती, तो फिर ये अप्रूवल नहीं मिल पाता। ऐसे में तो क्या कि भाई बाद में किसने देखा, कल किसने देखा, तो साढ़े आठ बजे रातों रात ये अप्रूवल दे दिया जाता है। अब सरकार इतना क्यों झुकी, इसके पीछे क्या है वजह, जो मैंने आपको एक प्रपोजल का मेन सेगमेंट बताई दिया कि इन्होंने जो प्रपोजल में पैसा बताया वो इन्होंने सबसे ज़्यादा बताया पतंजलि वालों ने, इक्कीस करोड़ रुपए। तो ऐसे में देखो एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए आपको पता है कि पैसे भी खर्च होते हैं। रही सही में जो भी ये एजुकेशन बोर्ड बोर्ड्स होते हैं, यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स एग्ज़ाम देते हैं, तो एग्ज़ाम देते टाइम पर उन लोगों से एग्ज़ाम की फ़ीस भी ली जाती है। तो इस पर्टिकुलर कोई भी बोर्ड है तो वो अगर किसी भी स्कूल को एफिलिएशन देता है तो एफिलिएशन के लिए भी स्कूल्स भी उनको पे करती हैं। तो ऐसे में एक इकोनॉमिकल इशू भी आ जाता है वहाँ पर। तो ऐसे में कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग अगर कोई था वहाँ पर बिडर, तो वो बाबा रामदेव की ये पतंजलि थी, वो ही थी। अब बात ये आ जाती है कि सरकार के सामने इतने सवाल थे, मतलब कि मना कर दिया गया था इंस्टीट्यूशन के द्वारा, M S R V V P के चेयरमैन के द्वारा कि भाई हम अब बिल्कुल भी नहीं करेंगे, आगे अप्रूवल नहीं देने वाले हैं, या फिर हमें रिव्यू करने की ज़रूरत है। उसके बावजूद भी दिया गया। तो उन्होंने मना क्यों किया? क्योंकि और भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जैसे एजुकेशन ऑफ अरबिंदो, ठीक है, वेदांता एजुकेशन जो कि स्वामी विवेकानंदा के द्वारा दी जाती है, स्वामी विवेकानंदा के नाम पे चलती है, तो ये भी कुछ ऐसी एजुकेशन एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं जो लगातार डिमांड कर रही है कि हमें आप अप्रूवल दो एक नेशनल बोर्ड के तौर पे, कि हम भी कहीं ना कहीं हमारी एंशिएंट ट्रेडिशन जो है एजुकेशन की वो प्रमोट करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे में ये देखो मुद्दा तो देखो दो हज़ार सोलह से चालू हो गया था, और दो हज़ार सोलह से जब वहाँ पर मिनिस्ट्री हुआ करती, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की जगह ministry of H R D, human and resource development, तो उस टाइम पे सेक्रेटरी तो जो थे school education secretary S C Khuntia, उन्होंने भी मना कर दिया था, बोला हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए अभी फ़िलहाल, और भी बहुत सारी, अगर एक बार हमने इस तरीके से भारतीय शिक्षा बोर्ड के लिए अप्रूवल दे दिया ना, तो उसके बाद में और भी ज़्यादा हमारे पास रिक्वेस्ट आएंगी, तो हमें प्रॉब्लम होगी इस सिचुएशन को हैंडल करने में। वेद विद्या की बात करें तो अब यहाँ पर ग्यारहवीं और बारहवीं की जो एजुकेशन होगी उसमें आप देखोगे कहीं ना कहीं इनके अंदर वो टैग दिए जाएंगे इस पर्टिकुलर बोर्ड के द्वारा।
सॉरी क्लास टेंथ की अगर बात करें तो वेद भूषण का टैग दिया जाएगा और क्लास ट्वेल्थ की बात करो तो वेद विभूषण का टैग दिया जाएगा। तो इस तरीके से ये पूरा फंक्शन है जिसमें कहीं ना कहीं सरकार ने अपनी तरफ से अप्रूवल जल्दी जल्दी दे दिया। खैर कल परसों एक कमेंट आया था, सर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बोलते हो, कोशिश कर रहा हूँ मैं कम करने की, आ ही जाता है पता नहीं है कंटिन्यूटी बनाने के चक्कर में, मैं फिर भी करेक्ट करूँगा। ओके, खैर आगे देखते हैं। वेद विद्या की बात करी थी, अभी तक देखो लगभग दस हज़ार ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि वेद विद्या सीख रहे हैं। तो देखा जाए तो इन ट्रेडिशनल पाठशालाओं को अगर रिकग्निशन मिलता है प्रॉपर नेशनल लेवल पे तो इसका फ़ायदा स्टूडेंट्स को तो मिलेगा, पर एक फेयर मैनर में होना चाहिए। एक तो पॉइंट ये है। दूसरा, अगर भारतीय शिक्षा बोर्ड की बात करें तो ऐसे में दूसरे और इंस्टीट्यूशंस भी चल रहे हैं। तो ये तो चलो रामदेव बाबा का जो आचार्य कुलम करके इंस्टीट्यूशन है उसके तहत ये काम करेगा। इसके अलावा विद्या भारती स्कूल्स भी चलती हैं जो कि आर एस एस के द्वारा कंडक्ट कराई जाती है। सेम चीज़ आप आर्य समाज, ठीक है, दयानंद सरस्वती जी का जो समाज था उसके तहत भी गुरुकुल चलाए जाते हैं जिसमें भी ये वेदों की शिक्षा ये दी जाती है। ओके, तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पर बताई जा रही है। और बाकी आपको बता ही दिया कि हाँ इनके पास में इतना पैसा है, इकहत्तर करोड़ रुपए है एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए, वो सारा कहीं ना कहीं प्लस पॉइंट रहा पतंजलि के लिए। आगे चलते हैं, एक बार आप रीडिंग मार देना। मेन जो चीज़ थी वो थी कि कहीं ना एक थोड़ा हल्का सा कॉन्ट्रावर्सी सा निकलता आ रहा है, ठीक है, कि आपने इतनी जल्दबाजी क्यों की जब रिव्यू के लिए आपको रिकमेंड किया जा चुका था। देखो यहाँ पर सीधा सा बोला है M S R V V P mandate करता है रूल फोर्टीन क्लॉज फोर के तहत कि आप एक डिस्कशन प्रॉपर रखोगे, ठीक है। अप्रूवल देने से पूरा पहले काउंसिल डिसाइड करेगी सारा, पर काउंसिल का डिसीजन तब आता है जब उसका चेयरमैन फाइनल करे। अब चेयरमैन जो है जड्डी पाल जी, लास्ट टाइम पर उन्होंने अपनी तरफ से एक तरीके से इग्नोर ही किया था कि भाई हम बिल्कुल भी अभी परमिशन देने की परिस्थिति में नहीं है। तो क्या किया गया, मिनिस्ट्री के द्वारा इस ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट के चेयरमैन को ही बदल दिया गया। ओके, तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा वो प्रॉब्लम आई जाती है, ठीक है, मिसमैनेजमेंट या फिर जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए। आगे चलते हैं, नेक्स्ट हम आर्टिकल पे आ गए हैं कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में कहा गया कि अगर कॉम्पनसेशन के तौर पे एक्स ग्रेशिया के तौर पे अगर चार लाख रुपए कोविड विक्टिम की फैमिली को अगर देते हैं तो स्टेट गवर्नमेंट्स के पास में बोला स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड में पैसा कम पड़ जाएगा और अभी तक कोविड नाइन्टीन पूरा ख़त्म नहीं हुआ है तो ऐसे में पैसे की शॉर्टेज होना ज़्यादा नुकसान वाली बात हो जाएगी। दूसरी चीज़ ये कि अभी हम बात करें कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स की अगर बात करें तो उनके पास में पैसे की शॉर्टेज पहले ही चल रही है। जैसे कि हम जानते हैं कि कोविड को डिजास्टर के तौर पे कंसिडर करना शुरू कर दिया था दो हज़ार पाँच के डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत, ठीक है। तो उसमें आप देखो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने और स्टेट गवर्नमेंट ने दोनों ने मिलकर के अभी बहुत सारे प्रोविजंस हमने देखे कि टैक्सेस भी बोला हमने कम कर दिए। रही सही में फिस्कल की बात करें तो फिस्कल सपोर्ट के लिए फिस्कल स्पेस, मतलब सरकार के पास में जो रेवेन्यू होना चाहिए, रेवेन्यू की शॉर्टेज आ रही है, तो ऐसे में खर्चा तो अभी करना पड़ेगा पर शॉर्टेज आ रही है तो ऐसे में प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा ये कहा गया कि seven schedule of Indian constitution के बेसिस पे अगर देखें तो लिस्ट नंबर टू जो कि स्टेट लिस्ट है उसमें हेल्थ को मेंशन किया हुआ है, तो स्टेट के ऊपर ज़्यादा जवाबदारी बनती है। तो ऐसे में स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड की बात करें तो पूरा कवर करोगे बाईस हज़ार एक सौ चौवालीस एक सौ चौरासी करोड़ रुपए। तो ऐसे में अगर इस तरीके से एक एक कोविड विक्टिम को पैसा देना शुरू की फैमिली को चार लाख रुपए पैसे देने शुरू कर दिए तो शॉर्टेज हो जाएगी, और आने में जो हमारी प्रिवेंटिव या प्रिपेयर्डनेस या मिटिगेशन की स्ट्रेटजी होनी चाहिए या इकोनॉमी को रिकवर करने की बात करें तो वहाँ पर परिस्थितियाँ बिगड़ जाएगी, ठीक है। तो अभी यही चीज़ बोली गई है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में एक पिटिशन लगाई गई थी कि एक्स ग्रेशिया पैसे का अरेंजमेंट कराओ जो लोग परेशान हो रहे हैं इस बीमारी को लेकर के। ओके, आगे चलते हैं। हाँ, एक छोटा सा टास्क आपके लिए, आप खुद देख लेना कि नेशनल डिजास्टर जो एन डी आर एफ act है ना, N D R A act, ठीक है, national disaster management act, N D M A, N D M A, ठीक है, national disaster management act of two thousand five, इसकी पूरी डिटेल अच्छे से देख लेना क्योंकि डिजास्टर अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और डिजास्टर के ऊपर आप एक योजना की मैगजीन भी मिल जाएगी क्योंकि डिजास्टर से रिलेटेड सेंधई फ्रेमवर्क भी है, एक इंपॉर्टेंट you N का फ्रेमवर्क है, उस पर भी आप स्टडी करोगे, N D M A act के बारे में पढ़ोगे और योजना की वो पी डी एफ मिल जाएगी, सर्च कर लेना आप, है ना, डिजास्टर मैनेजमेंट योजना पी डी एफ ऐसे करके तो आपको ज़रूर मिल जाएगा, गूगल पे कोई ना कोई लिंक मिल जाएगा, ढूंढना आप, ठीक है, उसमें से नोट्स बना लेना क्योंकि डिजास्टर बहुत ज़्यादा है। आप देखो साइक्लोन्स की बात करो, अभी फ्लड्स आने के चांसेस भी बढ़ जाएंगे क्योंकि बारिश हो रही है, क्लाइमेट चेंज का इफेक्ट हो ही रहा है, हम देख ही रहे हैं, और पेंडेमिक और ऐड हो गया इसके अंदर, ठीक है। तो ऐसे परिस्थितियों में आपको डिजास्टर मैनेजमेंट के बारे में तो अच्छे से पता होना ज़रूरी है, प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी, मेंस भी, और दोनों की तैयारी होगी तो इंटरव्यू अपने आप ही हो जाएगा। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है कि अभी एक ओवरसाइट ली गई और जिसमें पता पड़ा कि कुछ की प्रोविजंस हैं वो मिसिंग है N D P S act में से। तो ऐसे में बहुत मुश्किलें हो जाती हैं कि आप किसी एक्ट को अमेंड करो और वहाँ पर लापरवाही दिखाओ, और उस लापरवाही का ही नतीजा ये है कि दो हज़ार चौदह में ये जो narcotics drug and psychotropic substance act nineteen eighty five में अमेंडमेंट किए गए थे, तो कुछ की प्रोविजंस को अमेंड करना था। पता पड़ा कि उसमें जो सेक्शन सत्ताईस ए, जिसके तहत अगर कोई भी इस एक्ट में दी हुई इलीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होता है उसको पनिशमेंट दी जाएगी, वो इलीगल एक्टिविटीज़ वाला जो प्रोविज़न है या पोर्शन है, जो कैटलॉग है जिसमें मेंशन किया हुआ है कि किस पर्टिकुलर एक्टिविटी को आप इलीगल मानोगे। वो चीज़ ही गायब है पूरे एक्ट में से, तो ऐसे में आप सज़ा किसको दोगे? इसका मतलब क्या हो गया कि लूप होल्स मिल गए। तो ये ही बात लेकर के एक बंदा जिसको इस N D P S act के तहत सज़ा दी गई थी त्रिपुरा में, और वो पहुंच गया त्रिपुरा हाई कोर्ट कि मुझे आप लेटेस्ट जो N D P S act है इसके तहत मुझे आप फ्री करो, क्योंकि वहाँ पर सज़ा का प्रोविज़न ही नहीं है। ओके, अब सवाल सबसे बड़ा क्या आ जाता है कि ये एक क्रिमिनल एक्ट है, और क्रिमिनल एक्ट के लिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सीधा का सीधा पॉइंट क्या आ जाता है कि आप रेट्रोस्पेक्टिव डेट्स के ऊपर लॉ नहीं बना सकते। That means कि आज अगर डेट इक्कीस जून दो हज़ार इक्कीस है तो आप बीस जून दो हज़ार इक्कीस की डेट में भी क्रिमिनल लॉ क्रिएट नहीं कर सकते हो, क्योंकि हमारे यहाँ पर क्राइम किसको रिकॉग्नाइज करेंगे या उस क्राइम के लिए क्या पनिशमेंट होगी, उसके लिए सीधा ये कहा जाता है कि जो लॉज अवेलेबल हैं, जो कानून बने हुए हैं, उनके तहत अगर कोई भी क्राइम किया जाता है तो आप पनिश करोगे, वो भी कानून के तहत ही। समझ गए? तो ऐसे में अगर ये कानून है, दो हज़ार चौदह में अमेंडमेंट हो गया, दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक अगर ये कानून लागू हो गया जिसमें जो भी इलीगल एक्टिविटीज़ हैं वो मिसिंग थी, इसका मतलब ये हो गया कि सात साल के तहत अगर कोई भी इंडिविजुअल कोई क्राइम करता है जो कि इस एक्ट की मेन बेस थी, वो तो फिर कहीं ना कहीं फ्री होने की डिमांड कर सकता है, क्योंकि अगर आप अब अमेंडमेंट लेकर के आओगे तो इसका मतलब हो गया कि इक्कीस जून के बाद में वो लागू होगा, और अभी भी देखो सेशन में नहीं है पार्लियामेंट। तो ऐसी परिस्थितियों में सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कहा गया किसको, त्रिपुरा हाई कोर्ट को, कि जी आप अपने हिसाब से एक बार देख लो, बाकी फिर हम हम अमेंडमेंट लेकर के आ जाएंगे। फिर देखो सवाल आ जाता है आर्टिकल ट्वेंटी का। आर्टिकल ट्वेंटी की अगर बात कर रहे हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, तो उसमें इंडिविजुअल और ऑर्गेनाइजेशंस के फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाता है अगर कोई भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स उनके अगेंस्ट में चलती है, कोई भी लॉ सूट उनके अगेंस्ट में चलता है। तो ऐसी परिस्थितियों में यहाँ पर अगर सात साल के टाइम पे अगर किसी को पनिशमेंट मिली है और आपके पास में लॉज अवेलेबल नहीं है, लॉ में प्रोविजन ही अवेलेबल नहीं है कि हाँ पनिशमेंट दिया तो किस बेसिस पे दिया, तो ऐसे में आप फंडामेंटल राइट्स को ब्रीच कर रहे हो कि नहीं, तो ये पूरा मुद्दा इस पूरे आर्टिकल में समझाया हुआ है। तो देखो दो हज़ार चौदह में ये अमेंडमेंट लाया जाता है। अमेंडमेंट में लाया जाने से पहले हम प्रोविजन जान लेते हैं कि N D P S act क्यों था। ये एक प्रिंसिपल लेजिस्लेशन है, एक इंपॉर्टेंट लेजिस्लेशन है, एक्ट है, जिसका काम क्या है कि नारकोटिक ड्रग्स या फिर साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस जैसी होती है ना, अफीम, चरस, गांजा, इनसे रिलेटेड जो कुछ भी एक्टिविटीज़ हो इलीगल वे में, उनको रोकना, इलिसिट ट्रैफिकिंग, गैर कानूनी तौर पर इनकी मार्केटिंग करना, खरीद फरोख्त करना, तो उनके ऊपर लगाम लगाना। साथ में इस इनके इनके लेन देन में अगर कोई पैसा इन्वॉल्व कर रहा है, कोई एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, उनको सज़ा देना। और forfeiture of the property का भी प्रोविज़न है कि मान लो किसी को इस एक्ट के तहत पकड़ लिया इलीगल एक्टिविटीज़ करते हुए, तो उस बंदे की प्रॉपर्टी भी सीज कर दी जाएगी, तो सज़ा भी मिलेगी। अब सज़ा में देखो जेल भी है तो साथ में फ़ाइन भी है पैसे का। अब इसमें सेक्शन सत्ताईस ए के तहत बताया हुआ है कि आपको पनिशमेंट मिलेगी, और पनिशमेंट के लिए कहाँ पर मेंशन है इसमें, इस एक्ट का सेक्शन टू, उसका क्लॉज है एट ए, और उस एट ए के सब क्लॉज है one and one to five, उसमें प्रोविजंस दिए हुए हैं कि कौन कौन सी परिस्थितियों में अगर कोई भी बंदा इन ड्रग्स का अब्यूज़ करता हुआ मिला या फिर ड्रग्स के या फिर साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस के इस एक्ट के तहत कुछ भी इलीगल एक्टिविटी करता मिला तो उसको सजा हो जाएगी under section twenty seven A of this particular act. तो सजा तो दी हुई है, मतलब एक्टिविटीज़ तो दी हुई है जिनको इलीगल माना गया है वो इस प्रोविज़न में, और सजा दी जाएगी सत्ताईस में। तो अब आप देखो ये जो प्रोविज़न है ना यहाँ वाला, ये जो लिस्ट होनी चाहिए थी कि कौन कौन सी एक्टिविटीज़ को आप इलीगल मानोगे, वो दो हज़ार चौदह में अमेंडमेंट किया गया, तब वो डिलीट हो गया और इस पर ध्यान ही नहीं दिया किसी ने, ठीक है। और जब इसका फिर बाद में पता पड़ा तो त्रिपुरा में एक बंदे ने अपनी केस लगा दिया कि भाई एक्ट के तहत तो मुझे सजा ही नहीं होनी चाहिए क्योंकि उसकी एक्टिविटीज़ यहाँ पे मेंशनड ही नहीं है, तो सजा किस बात की। तो ये है पूरा मुद्दा, ठीक है। अब अमेंडमेंट पहले अमेंडमेंट से पहले क्या थी सज़ा? ऐसी थी कि आपको मैक्स कम से कम दस साल की सज़ा होगी और ज़्यादा कितनी भी हो सकती है अगर कोई भी इंडिविजुअल इन इलीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व मिलता है, और मैक्सिमम बीस साल तक। दूसरा, फाइन अगर लगेगा तो कम से कम एक लाख रुपया और ज़्यादा भी हो सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो लाख रुपए के बीच में होगा। ओके, तो ये पूरा प्रोविज़न है। अब बात आ जाती है कि इनऑपरेबल कैसे हुआ, तो ये मैंने बता ही दिया आपको कि section two clause eight A, इसमें सब क्लॉज है वन टू फाइव जो कि पनिशेबल बनाती है कुछ एक्टिविटीज़ को जो लिस्ट की हुई है, और पनिशमेंट मिलेगा सेक्शन ट्वेंटी सेवन ए के तहत। तो ये जो पूरा प्रोविज़न है ना, ये कहीं ना कहीं होना चाहिए था जो कि मिसिंग है, ऐसे में ये प्रॉब्लम होगी। ये दो हज़ार चौदह का अमेंडमेंट यहाँ पे पूरा डिटेल में समझाया हुआ है। तो ये बेसिकली होता क्या है, इस प्रोविज़न में दो हज़ार चौदह में अमेंडमेंट लाया क्यों गया था वो अगर हम जानें तो एन डी पी एस एक्ट जो है अमेंड इसलिए किया गया कि हर एक तरीके की एक्टिविटीज़ को इसके तहत सज़ा के लिए माना जा रहा था। तो ऐसे में मेडिकल एक्सेसिबिलिटी में भी प्रॉब्लम आती थी कुछ ड्रग्स में। तो ऐसे में क्या कर दिया गया था कि एक तो लिस्ट ऐड कर दी असेंशियल नारकोटिक ड्रग्स का, अमेंडमेंट में एक तो लिस्ट ऐड कर दी कि कौन सी नारकोटिक ड्रग्स को असेंशियल बोला जाएगा। असेंशियल का मतलब कि भाई उनकी ज़रूरत पड़ने पे काम लिया जा सकता है, उनके ऊपर कोई लगाम नहीं लगाएंगे। जैसे यहाँ पर एग्जांपल है, इंडिया की बात करें तो इंडिया एक लीडिंग मैन्युफैक्चरर है मॉर्फिन का। मॉर्फिन एक तरीके की अफीम बेस्ड एक एनाल्जेसिक पेन किलर है, मतलब एक तरीके से पीड़ाहारी है।
ठीक है। तो अब जब किसी को कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो या फिर हॉस्पिटल में ड्रग्स की रिक्वायरमेंट हो रही हो, तो ऐसे में जो उन्नीस सौ पिचासी के प्रोविज़न थे उस उसके तहत वो ये मॉर्फिन अवेल नहीं हो पा रही थी। तो ऐसे में दो हज़ार चौदह में अमेंडमेंट कर दिया। अमेंडमेंट में क्या किया जी, आपने एसेंशियल नारकोटिक ड्रग्स की लिस्ट बनाई और उस लिस्ट के अंदर मॉर्फिन को भी आपने ऐड कर दिया। अब क्या होता है कि आपने ये ऐड किया तो ठीक किया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर समस्या ये हुई कि जिन प्रोविजंस के बेसिस पे आप सज़ा दे सकते थे किसी को, उन प्रोविजंस को ही आपने डिलीट कर दिया, तो वो चीज़ गड़बड़ हो गई। ओके, तो वो ब्लैंक लिस्ट हो गई। यहाँ पे देखो ब्लैंक लिस्ट, इस ब्लैंक लिस्ट को फिर बाद में एक्सप्लॉइट किया गया ए, एक इंडिविजुअल के द्वारा। त्रिपुरा हाई कोर्ट का ये केस है ही। आर्टिकल ट्वेंटी का प्रोविज़न हम ऑलरेडी देख ही चुके हैं। अब देखो बात ऐसी है कि एन डी पी एस act में अमेंडमेंट लाने के लिए बोला जा चुका है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को भी इंफॉर्मेशन है और लॉ मिनिस्ट्री को भी। तो लॉ मिनिस्ट्री ने तो ये कहा हाई कोर्ट से कि भाई आप अपने हिसाब से एक बार देखो, इसको मैनेज करो, क्योंकि ये चीज़ अगर इलीगल है, एक्टिविटीज़ किसी की भी की हुई, तो उसको सज़ा होनी चाहिए। पर वहाँ पर भी जजेस जो हैं, जुडिशरी है, वो भी डिवाइड हो चुकी है दो धड़ों में। एक तो ये बोल रही है कि हाँ भाई सही है कि वाकई में बैलेंस बनाना चाहिए, गलती हो गई है, ये एरर है, करेक्ट हो जाएगी। पर दूसरा जजेस का ग्रुप क्या बोल रहा है कि आप अगर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के बेसिस पे देखो तो आर्टिकल ट्वेंटी का कैसे वायलेशन कर सकते हो, जिसमें हमें सीधा सा दिया हुआ है कि कोई भी ग्रुप या इंडिविजुअल को अगर क्रिमिनल या कोई भी लॉ सूट के तहत अगर आप उनके अगेंस्ट में प्रोसीडिंग्स करते हो तो उनके फंडामेंटल राइट्स प्रोटेक्ट होने चाहिए। और उसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट आ जाता है कि एक जने को एक स, एक गलती के लिए दो बार सजा नहीं होनी चाहिए। समझ गए? क्योंकि ऑलरेडी आपने उन्नीस सौ पिचासी के एक्ट के तहत इंडिविजुअल को जेल में डाल दिया, पर आप देख रहे हो दो हज़ार चौदह में अमेंडमेंट के बाद में वो जेल में डालने के प्रोविजन ही खत्म हो गए, उसके बावजूद आपने उसको जेल में डाल रखा है, तो आप उसको फ्री करो, ठीक है। और अमेंडमेंट आने के बाद में जो नए केस आएंगे उन्हीं को आप कवर करोगे। ऐसा नहीं कि दो हज़ार चौदह दो हज़ार पंद्रह के अंदर किसी ने कोई क्राइम किया हो फिर उसको आप दो हज़ार इक्कीस में ट्राई करो, नहीं, ऐसा नहीं चलेगा, क्योंकि हमारे यहाँ पर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स को रेट्रोस्पेक्टिवली अलाउ नहीं किया हुआ है, ये आप ध्यान रखोगे। मतलब जब कानून है उसी टाइम पर आपको पनिशमेंट मिल सकता है, आई I mean mean, उसी टाइम पे उस क्रिमिनल को पनिशमेंट मिल पाएगा, बाकी पनिशमेंट नहीं दिया जा सकता। कानून है तो लग जाएगी, नहीं है तो फिर बाद में आप मतलब वो इंडिविजुअल फ्री है। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है that is monoclonal antibody and Covid. तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी की बात करें, सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं होती क्या है। देखो हमारी बॉडी में जैसे ब्लड ब्लड सेल्स होती हैं, ठीक है, तो उन ब्लड सेल्स में से आप क्या मतलब जो साइंटिस्ट है वो क्या करते हैं, कुछ स्पेसिफिक एंटीबॉडीज़ निकाल लेते हैं और उन स्पेसिफिक एंटीबॉडीज़ को रेप्लिकेट करते हैं, मतलब उनकी क्लोनिंग कर देते हैं, उनकी कॉपी बना देते हैं और बहुत सारी एंटीबॉडीज़ तैयार कर दी जाती है। अब वो एंटीबॉडीज़ बहुत सारी तैयार हो गई, इसका मतलब क्या हो गया, आपने एक एक एंटीबॉडी बाहर से निकाली स्पेसिफिक, तो इसलिए क्या होगी मोनो, ठीक है, मोनो का मतलब होता है सिंगल, तो उसी को आपने रेप्लिकेट किया, कॉपी बना दी उसकी बहुत सारी, तो ये हो गया मोनोक्लोनल। अब आप क्या करते हो कि साइंट जो ये एक तरीके की एंटीबॉडी जो है, एंटीबॉडी होती क्या है, एक प्रोटीन होता है जो कि कोई भी वायरल इन्फेक्शन या कोई भी बीमारी हमारी बॉडी पर अटैक करती है, कोई भी पैथोजन हमारी बॉडी पर अटैक करता है, तो वो रोग प्रतिरोधक क्षमता हमारी बॉडी की क्रिएट करती है, जिसके तहत हम कहीं ना कहीं हमारी बॉडी को बचा पाते हैं। तो ऐसे में ये जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है, इसका काम क्या होगा कि ये टारगेट किया जाएगा, ये जो जैसे कोरोना वायरस है तो इसके बाहर ये जो स्पाइक प्रोटीन्स है, इन्हीं से क्या होता है कि ये क्यों कोई भी ह्यूमन सेल में एंटर हो सकता है, क्योंकि इससे क्या हो जाएगा, ये स्पाइक प्रोटीन ह्यूमन सेल से कनेक्ट हो जाता है। यहाँ पे देखो ये रिसेप्टर है, ये कनेक्ट हो जाएगा, कनेक्ट होकर के वायरस अंदर घुस करके इन्फेक्शन कर सकता है सेल को। अब ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडी क्या करेगी, बीच में ही आकर के इन स्पाइक प्रोटीन्स के साथ में बाइंडिंग कर लेगी। तो इससे क्या हो गया, अब इनके पास में ये स्पाइक प्रोटीन फ्री बचे नहीं है, और फ्री नहीं बचे तो ह्यूमन सेल को अब ये इन्फेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो ये मोनोक्लोनल सेल एंटीबॉडी का काम होता है। तो ऐसे में अभी एक देखो, एक आर ई रेजन कोव टू, ये एक मोनोक्लोनल एंटीबॉडी कॉकटेल है जो कि ट्राई किया गया यू के में, और पता पड़ा कि जो भी पेशेंट सीवियरली अफेक्टेड थे इस कोविड नाइन्टीन से, उनकी रिकवरी आसानी से हो पाई। तो ये आपको मुद्दा अगर समझ में आ गया ना, तो बस यही है मेन चीज़, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी। अच्छा, क्या कोविड नाइन्टीन को ट्रीट करने के लिए ये एंटीबॉडी काम कर रही है या कोई और भी है? जी बिल्कुल, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी जो है उसका यूज़ किया जा रहा है इबोला और एच I we को ट्रीट करने के लिए भी, ठीक है। तो वायरल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने में मेनली इसका यूज़ किया जा रहा है। फिर बात ये आ जाती है आगे, तो देखो फिर वही चीज़ें बता रहे हैं कि किसने क्या कहा, जो इतना काम का नहीं है। फिर बात आ जाती है ये कि थेरेपी क्या इंडिया में अवेलेबल है? हाँ बिल्कुल अवेलेबल है। एक स्विस स्विट्जरलैंड की ड्रग जाइंट है रोश, उसके साथ में कोलैबोरेशन है इंडिया की कंपनी सिप्ला का। तो हमारे यहाँ पर भी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी के ऊपर काम करना अलाउ कर दिया गया है अभी मई के अंदर ही, मई मतलब अभी पिछला महीना गया ना, तभी अप्रूवल दिया गया है, जिसमें central drug standard control organisation के द्वारा अप्रूवल दिया गया, जिसमें कि रेस्ट्रिक्टेड इमरजेंसी यूसेस के लिए परमिशन मिल गई है। ओके, तो ये कॉकटेल थेरेपी है जिसमें स्पेसिफिक मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ का मिक्स है। अब आप देखोगे ये महंगा बहुत है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, इसमें एक पैक पड़ता है लगभग सवा लाख रुपए का। यहाँ पर देखो आप, एक लाख बीस हज़ार रुपये का एक पैक आता है और एक पैक से आप दो पेशेंट्स को ट्रीट कर सकते हो, तो एक जने पर आप मान के चलो साठ हज़ार रुपये तक का खर्चा आ जाएगा। तो ये थोड़ा सा भारी पड़ता है, पर हाँ वही बात है कि जान बचाने के लिए तो फिर बाद में कोई भी खर्च कर ही देगा एक बार तो। ओके, फिर इसके बाद में आप देख सकते हो कि प्लाज्मा थेरेपी को तो आपने मना कर दिया, कॉन्वालेसेंट प्लाज्मा थेरेपी को तो आपने मना कर दिया था, अब ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडी को आप अलाउ कर रहे हो, क्या इनमें कुछ डिफरेंस है? देखो प्लाज्मा थेरेपी का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग था। वो कैसे कि मान लो कोई इंडिविजुअल है ए, इसके इन्फेक्शन हुआ कोरोना का और ये रिकवर कर गया, और इसके रिकवर करने के बाद में इसमें इसके ब्लड में जो ब्लड सेल्स डेवलप हुई है, एंटीबॉडी जो क्रिएट हुआ, तो उस ब्लड को निकाला और वो प्लाज्मा उससे एक्सट्रैक्ट किया और उस प्लाज्मा को इन्फ्यूज़ कर दिया दूसरे इंडिविजुअल बी जो कि कोरोना से इन्फेक्टेड हो गया और वो वीक है और सीवियर कंडीशन में पहुंच गया कोरोना के चलते, तो इसका खून निकाल करके इसके डाल दिया। तो ऐसे में तो क्या हो गया कि आपने यहाँ से ब्लड निकाला और ब्लड में जो एंटीबॉडीज थी वो यहाँ पर काम करेगी एक ही। पर यहाँ पर हम जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ की बात करें, इसमें क्या है कि एक इंडिविजुअल का ब्लड लिया, ब्लड में से आपने कुछ स्पेसिफिक एंटीबॉडीज़ पहले निकाली और उस एंटीबॉडी को ही आपने रेप्लिकेट किया और फिर उसके बाद में ट्रीटमेंट दिया। तो यहाँ तो पूरे ब्लड का बात होगी या स्पेसिफिक एंटीबॉडी की बात हो गई, इसलिए क्या हो गया ये मोनोक्लोनल। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। बाकी तो देखो दो न्यूज दो और आर्टिकल इतने इंपॉर्टेंट है नहीं। पेपर क्लिप में तो एक सिंपल सी बात बताई हुई कि मॉडर्ना ने अपने ट्रायल जब किए तो बच्चों के अंदर भी एनकरेजिंग रिजल्ट आ रहे हैं, बोला कि अच्छा है। बच्चा भी मेनली अभी तो बंदर का बच्चा, रीसस मंकी के ऊपर अभी तक ये ट्रायल हुआ है, बाकी आगे देखते हैं क्या होता है। आगे चलते हैं। अब हम आ गए वर्ल्ड पेज पे, तो इसमें बताया जा रहा है कि देखो प्रोग्रेस तो हो रही है कि ईरान के साथ में जो न्यूक्लियर डील हुई थी दो हज़ार पंद्रह में उसको रीइंस्टेट किया जाए, फिर से एक रिवाइवल मिले, डिप्लोमेट्स का ये कहना है। तो ये एग्रीमेंट कौन सा था उसके बारे में हम सीधा जान लेते हैं, जो कि जिसको बोला था JCPOA, joint comprehensive plan of action. इसमें एक तरफ तो पी फाइव प्लस वन थे और साथ में ये एग्रीमेंट किया गया था ईरान के साथ। पी फाइव में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पांच परमानेंट मेंबर, जिसमें आप जानते हो United States of America, United Kingdom, France, China और रशिया, ये पांच, और प्लस में जर्मनी, इन पांच छहों ने मिलकर के एग्रीमेंट किया था इराक ईरान के साथ में कि ईरान जो है वो अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ को अब एक्सपेंड नहीं करेगा और जो इंटरनेशनली अमेरिका ने सैंक्शंस लगा रखे थे ईरान के ऊपर वो धीरे धीरे अब अमेरिका लिफ्ट कर देगा। तो ये एग्रीमेंट ऑलमोस्ट मुझे जहाँ तक ध्यान आ रहा है दस साल का हुआ था। तो इस दस साल के एग्रीमेंट में फिर ये एग्रीमेंट के टाइम पे प्रेसिडेंट हुआ करते थे बराक ओबामा यू एस ए के। फिर उसके बाद में जैसे डोनाल्ड ट्रंप आते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप ये कहते हैं कि इस एग्रीमेंट को मैं तो देखो मानता हूँ नहीं, क्योंकि ये दस साल तक ही लगाम लगाएगा ईरान पे। इसके अंदर क्या है, एक पेचीदगी और फंसी पड़ी है, वो ये कि ईरान का जो आर्क राइवल है सऊदी अरब, सुन्नी शिया वाला जो कॉन्सेप्ट है, तो वो सऊदी अरब जो है वो कहीं ना कहीं यू एस ए का फ्रेंड है। अब यू एस ए इस फ्रेंडशिप को निभाने के लिए कहीं ना वो डोनाल्ड ट्रंप ने अपने आप को एक्सक्लूड कर दिया, निकाल लिया। तो अब बात यह आ गई, डोनाल्ड ट्रंप ने ये कह दिया कि इस एग्रीमेंट को लाइफ टाइम बनाओ, दस साल से काम नहीं चलने वाला। फिर बात आपको पता ही है, अब जो बाइडन प्रेसिडेंट है, अब जो बाइडन प्रेसिडेंट उसी पार्टी के हैं जिस पार्टी से बराक ओबामा बिलोंग करते थे, डेमोक्रेट पार्टी से। अब बातें फिर से रिवाइवल की तरफ है। देखो, जब डोनाल्ड ट्रंप ने अपने आप को विड्रॉ कर लिया था ना, तो पी फाइव प्लस वन में से बचे हुए पांच कंट्रीज है ना, ये पांच आपके सामने मैंने सर्कल कर दिया, उन्होंने ईरान के साथ में अपनी एंगेजमेंट कंटिन्यू रखी थी। पर वही बात है कि यू एस ए के डॉलर्स में ज़्यादा ट्रांजैक्शंस होते हैं इंटरनेशनली, तो यू एस ए का विड्रॉ करना ज़्यादा दुखद था। पर हाँ, अब रिवाइवल की तरफ बढ़ रहे हैं। अब थोड़ी प्रॉब्लम ईरान में डोमेस्टिकली चल रही है, वो ये कि वहाँ पर हो रहे हैं प्रेसिडेंट इलेक्शन। अब भी वहाँ पर इब्राहिम इब्राहिम राइजी, ये एक लीडर है जो कहीं ना कहीं हो सकते हैं कि ईरान के प्रेसिडेंट बन जाएं। तो ऐसी परिस्थितियों में अब इन्होंने पहले तो कमिटमेंट दे दिया कि हाँ जी हम कोलैबोरेशन कर लेंगे, कोलैबोरेशन कर लेंगे, पर ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं अयतुल्लाह अली खमेनी, वो कहीं ना कहीं प्रेशर बना रहे हैं कि भाई हम अमेरिका के सामने झुकेंगे नहीं, हम तो हमारे हिसाब से आगे डेवलपमेंट करते रहेंगे। तो थोड़ी मुश्किलें हैं। बाकी डिप्लोमेट्स के हिसाब से कहा जा रहा है कि देखते हैं आगे एंगेजमेंट में ईरान को और कितने कंसेशन दिए जाते हैं, वो देखने वाली बात है। ओके, आगे चलते हैं। इकोनॉमी पेज पे एक छोटी सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, that is कि कंसल्टेशन किया है इंडिया ने, इसमें कोई डाउट नहीं है, और इंडिया ने काउंटर किया है यू एन रिपोर्टर्स को। तो मुद्दा आपको पता ही है कि अभी छब्बीस मई से जो कानून लागू हुए, जो रूल्स अभी डिक्लेयर किए गए हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनीज़ के लिए, तो उसको लेकर के ये कहीं ना ये जो मुद्दा है उठाया गया जिनेवा में, और वहाँ पर इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव जो हैं उन्होंने काउंटर किया है यूनाइटेड नेशन के जो ये स्टेटमेंट्स हैं उनको कि आप बिल्कुल बेसलेस बात कर रहे हो, हम दो हज़ार अठारह से लगातार एंगेजमेंट में डिस्कशन हमारा कंटिन्यू है। ठीक है, Ministry of Electronics and Information Technology आई गया। तो यूनाइटेड नेशन के स्पेशल रिपोर्टर्स ने क्या कहा, इन्होंने ये कहा कि इंडिया में right to free freedom of opinion, freedom of expression, right to freedom of peaceful assembly, association और राइट टू प्राइवेसी, इन सारे राइट्स को बिल्कुल इग्नोर किया जा रहा है, जो कि इंटरनेशनल गाइडलाइंस और डिजिटल मीडिया एथिक्स कोड के अगेंस्ट में है। जैसे कि इंडिया ऑलरेडी एक सिग्नेटरी है Article seventeen and Article nineteen of International Covenant on Civil and Political Rights का नाइनटीन सेवेंटी नाइन से, तो उसके तहत इंडिया पे ये ऑब्लिगेटरी है कि इंडिया अपने यहाँ पर fundamental right of freedom of speech and expression को प्रमोट करे। इसके अलावा जो भी असेंबली है या इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के लिए जो भी राइट्स प्रोवाइडेड हैं इंडिविजुअल्स को, उसको ध्यान में रख करके काम करे। पर आपको पता ही है कि देखो हमारी मिनिस्ट्री के द्वारा ट्विटर को पहले से ही नोटिस दिया जा चुका था जनवरी इक्कीस इकतीस को और फरवरी चार को कि आप भाई बात अपने हिसाब से जो कुछ भी काम किए जा रहे हैं जो कि हमारी नेशनल सॉवरेनिटी, इंटेग्रिटी, इसके लिए चैलेंज बन रहे हैं, तो आप इनको हटाओ इन पोस्ट को। दस एक हज़ार अकाउंट्स की बात की थी उस टाइम, आपको पता ही है कि कितनी कंट्रोवर्सी हुई थी और अभी तक भी ट्विटर के साथ में तो सेंट्रल गवर्नमेंट की फाइट कंटिन्यू है। ओके, तो ऐसे में ये चीज़ें जो थी वो आपके सामने ये था, ये इंटरनेशनल कन्वेंशन प्रीलिम्स में पूछ लिया जाता है कि article seventeen, article nineteen, international convention on civil rights, ये किससे एसोसिएटेड है, रिसेंटली न्यूज़ में थे। ओके, तो ऐसे आप डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को फ्रीडम प्रोवाइड करने के लिए, क्योंकि एक इंडिविजुअल अपने आप को एक्सप्रेस कर सकता है, अपने ओपिनियन दे सकता है, तो ऐसे में ये कुछ की पॉइंट्स है जो आपको लिखने हैं। मेंस में भी काम आ सकते हैं कि इंटरनेशनली किस तरीके से इशू बना पेपर जीएस पेपर थ्री के साथ में। ओके, इसके अलावा दूसरी और न्यूज़ देख लेते हैं। देखो, बड़ी कंपनियों पर इतना दबाव बनना शुरू हो गया है कि भाई अब क्लाइमेट चेंज एक रियलिटी है, इसको कंट्रोल करना ज़रूरी है। कल परसों की न्यूज़ थी यू एस ए के अंदर जो ये साउथ वेस्टर्न स्टेट्स हैं वहाँ पर टेम्परेचर अराउंड बयालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच गया यू एस ए में, जो कि हमारे राजस्थान में, वेस्टर्न राजस्थान में नॉर्मल मिलता है या फिर गर्मियों के टाइम पे हमें फील होता है, जबकि हमारे तो एकदम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एकदम बीचों बीच से निकलती है तब जाके हम वो एक्सपीरियंस करते हैं, और वहाँ पर हीट अब फील होने लगी। इसका मतलब क्लाइमेट चेंज अब रियलिटी है, कोई डाउट ही नहीं है। ओके, तो ऐसे में क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करने के लिए ऑयल कंपनीज के ऊपर लगातार दबाव बनाया जा रहा है। एक तरफ तो ऑयल कंपनीज को प्रोडक्शन बढ़ाने का दबाव इसलिए बन रहा है, देखो एक थोड़ा कॉन्ट्राडिक्शन आ रहा है, वो ये कि एक तरफ तो इकोनॉमीज कोरोना वायरस से अब रिवाइव कर रही हैं तो डिमांड बढ़ रही है वहाँ पर क्रूड ऑयल की, तो इनको प्रोडक्शन करना पड़ रहा है। दूसरी तरफ क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करने के लिए आपको यहाँ पर प्रोडक्शन कम करने के लिए दबाव बनाया जा रहा है। तो ये चीज़ है। तो यहाँ पर एक चीज़ आप ध्यान रखना, योहान स्वर्द्रुप, ठीक है, स्वेरद्रुप, ये ऑयल फील्ड कहाँ पर लोकेटेड है? नॉर्वे की ऑफ कोस्ट पे। ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैच the following में आ सकता है ये, ठीक है। बाकी तो बिग ऑयल कंपनीज के ऊपर क्या है क्या नहीं है वो हो ही गया। तो इंपॉर्टेंट न्यूज़ तो हमने देख ली, न्यूज़पेपर आपको सुबह मिल ही जाएगा टेलीग्राम चैनल पे। Okay, thank you.